नुबश्का दोस्तों मैं हूँ अधिती शर्मा स्वागत आप सभी का फिल्म विंडो में हाजर हूँ आप सभी के लिए कुछ लेटेस्ट अपडेट्स लेकर तो बिग बॉस की कंटेस्टन रह चुकी अकासा सिंग जी हां अकासा सिंग ने ट्वीटर पर लगाई है हेटर्स की क्लास अब बहुत कुछ नो ने लिखा है जब से अकासा बिग बॉस के घर से बाहर आई है तब से काफी एक्टिव है बिग बॉस को लेकर और एपिसोड देखती है उसके बाद अपना रिवियू देती है और अगर करे बाथ हमके किसको कर रहे है सपोर्ट तो बिग बॉ जो है और ज़्यादा स्ट्रॉंग हो काफी जादा टाइम जो है अकासा के साथ ही स्पेंड करते थे प्रतीक सहजपाल लेकिन फिर अचानक से मतलब अकासा एलिमिनेट हो गई क्यूंकि कुछ खास गेम प्रतीक सहजपाल से बात करने के अलावा उनके साथ टाइम स्पेंड कर अकासा का कोई गेम था नहीं एक्चुली बिग बॉस के घर के अंदर तो लोग उतना कनेक्ट नहीं कर पाई जितना भी था सब कुछ प्रतीक सहजपाल के इर्दगेर्द घूम रहा था उसके बाद अकासा ने बाहर आकर काफी सारे खुलासे किये और हर दिन वो कुछ ना क आप लोग तो अपने घर में पैटे हो भाई आप लोग को किसी ने बंद नी कर रखा है और आप लोग मतलब कुछ भी कर सकते हो तो इतनी जादा जो है टॉक्सिक चीजे मत बोलो जैसे कुछ फैंस होते हैं ना कुछ फैंस नहीं मैं उनको बोल सकती कुछ टॉक्सिक किसम के लोग होते हैं जो काफी डेगटिविटी जो है जो है स्प्रेड कर देते हैं शोचल मीडिया पर अगर उनके फेवरिट के साथ कुछ हो जाए या प्रशन ना आये दूसरा कंटेस्टेंट तो मतलब वो उनको डिफेम करने की कोशिश करने लग जाते हैं तो उनको ये करारा जवाब दिया गया है कि तुम अपने फोन तक रहो ना अपने घर में बेटू आराम से उनको करने दो जो वो कर रहे हैं तो आपको कैसा लगा अकास चैक्शन में जरूर बताइए लेटस्ट अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ